Welcome to another exciting episode of farming engineer. तो आज हम आए हैं अपने खेतों में। तो एक क्वेश्चन मुझे बहुत सालों से परेशान कर रहा था और फाइनली मुझे उसका आंसर मिल गया और मैं ट्राई करूंगा आप लोग को एक्सप्लेन करने के लिए कि गिरगिट जो है वो अपना रंग कैसे बदल पाता है, क्या होता है एक्चुअली इसके अंदर कि वो अपना colour ही चेंज कर लेता है। तो ये पूरा जानते हैं इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन दबा देना। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन है कि गिरगिट अपना colour चेंज ही क्यों करता है। तो ऑब्वियस से दो आंसर है इसके। एक तो खुद की सुरक्षा के लिए, यानी कि जब कोई पक्षी गिरगिट को खाने की कोशिश करता है तो वो अपने आप को बाकी के एनवायरनमेंट में ब्लेंड इन कर ले, इस वजह से वो खुद का colour उस एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज कर लेता है। और दूसरा जो है सर्वाइवल के लिए, यानी कि जब भी उसे भूख लगती है या फिर उसे कीड़ा वीड़ा खाना होता है तो सामने वाले कीड़े को पता ना चल जाए कि भाई गिरगिट वहाँ पे आया हुआ है या धाक लगा के बैठा है, इसलिए वो खुद को चेंज कर लेता है। तो गिरगिट अपना colour कैसे चेंज करता है ये समझने के लिए हमें थोड़ा सा बेसिक में जाना पड़ेगा और उसके लिए हमें कुछ साल पीछे, यानी कि हमारा जो एट नाइन टेंथ का क्लास था साइंस का, तो उसके अंदर चलते हैं। वहां पे समझते हैं कि एक्चुअल में colour ये होता क्या है या colour ये चेंज कैसे होता है। colour बेसिकली एक पर्सपेक्टिव है, यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर हमें जिस colour में दिख रहा है वो ज़रूरी नहीं है कि वो उसी colour में हो। एक बेसिक से थंब रूल्स है, ये हम सबको पता होंगे मोस्टली, कि कोई भी लाइट किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर पड़ती है और अगर वो सारे के सारे लाइट्स को अब्जॉर्ब कर ले तो वो ब्लैक हो जाता है, और अगर वो सारे के सारे लाइट्स को रिफ्लेक्ट कर दे सारे कलर्स को तो वो वाइट हो जाए। बट अगर कोई ऑब्जेक्ट एक पर्टिकुलर colour को ही रिफ्लेक्ट करता है, बाकी सारे अब्जॉर्ब कर लेता है, तो हमें वो चीज़ उस colour में दिखती है। जैसे हम एप्पल ले लेते हैं तो एप्पल के ऊपर जब भी लाइट पड़ती है सनलाइट की, तो वो सारे कलर्स को अब्जॉर्ब कर लेता है, सिर्फ रेड colour को वो रिफ्लेक्ट करता है। उसके ऊपर की जो स्किन होती है उसमें रेड colour के पिगमेंट्स होते हैं जो रेड को रिफ्लेक्ट करते हैं, बाकी के अब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो ये था colour का बेसिक सा प्रिंसिपल। तो अब तक साइंटिस्ट को यही लगता था कि गिरगिट के स्किन के अंदर कुछ अलग अलग कलर्स के पिगमेंट हैं, ऑलरेडी प्रेजेंट पिगमेंट्स हैं, और जब भी उसे colour चेंज करना होता है तो वो जो colour हमें चाहिए वो colour वाला पिगमेंट ऊपर आ जाता है और वो colour रिफ्लेक्ट होके हमें लगता है कि भाई गिरगिट ने पीला colour ले लिया या फिर गिरगिट ने लाल colour ले लिया। तो बहुत सालों बाद फाइनली ये चीज़ रिवील हुई जब फिजिसिस्ट और बायोलॉजिस्ट की एक टीम बैठी, उन्होंने पूरा एक रिसर्च किया, अपना एक पेपर बनाया। इसके अंदर उन्होंने बताया कि एक्चुअल में आ, उसके येलो और रेड के जो स्किन है उसके नीचे अलग अलग क्रिस्टल्स होते हैं। तो ये क्रिस्टल्स क्या काम करते हैं, किस तरह से काम करते हैं, इसके लिए वापस से हमें हमारे टेंथ के एक्सपेरिमेंट में जाना पड़ेगा। ट्रायंगुलर प्रिज्म होता है ना, उसके ऊपर हम लाइट डालते हैं तो जो बाहर निकलती है वो सात colour के आठ colour के लाइट्स निकलते हैं। तो कुछ इसी तरह के छोटे छोटे प्रिज्म जो है वो गिरगिट के स्किन के अंदर होते हैं। तो ये चीज़ उनके ध्यान में तब आई जब उन्होंने एक बटरफ्लाई के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया। एक बटरफ्लाई जिसका एक्चुअल में कोई colour नहीं था, बट वो लाइट पड़ते ही ब्लू colour के चमकता था। अब ब्लू colour चमकने के पीछे जब उन्होंने माइक्रोस्कोपिक लेवल पे चेक किया तो पता चला कि उस बटरफ्लाई के स्किन के ऊपर बहुत से छोटे छोटे नैनो पार्टिकल्स हैं जो अपने आप को इस तरह से अलाइन कर लेते थे कि वो बाकी के लाइट्स को अब्जॉर्ब कर ले और सिर्फ ब्लू को रिफ्लेक्ट करे। गिरगिट के शरीर को भी इसी तरह से एनालाइज किया गया और पता चला कि उसके बॉडी के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे क्रिस्टल्स होते हैं और वो क्रिस्टल्स खुद को इस तरह से अलाइन करते हैं कि जो वो कलर चाहे सिर्फ वही कलर रिफ्लेक्ट हो और बाकी का सारा का सारा कलर अब्जॉर्ब हो जाए। तो अब ये कलर का ऑपरेशन कैसे होता है? क्रिस्टल्स जो रहते हैं, क्रिस्टल्स को डेंसली अगर वो पैक करता है गिरगिट अपने शरीर के अंदर तो वो ब्लू कलर या फिर जो डार्कर कलर्स होते हैं वो रिफ्लेक्ट करता है, और उसको जब वो लूज कर देते हैं तो जो लोअर साइड में जो कलर होते हैं ग्रीन येलो, वो कलर रिफ्लेक्ट करता है। इसका बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है, वो उन्होंने ये किया कि उन्होंने गिरगिट के शरीर के ऊपर थोड़ा प्रेशर अप्लाई करके देखा और रिजल्ट ऑब्वियसली ये था कि जब भी वो क्रिस्टल्स डेंस हो जाते हैं तो ब्लू कलर रिफ्लेक्ट करना चाहिए, और वैसा ही हुआ, वो ब्लू कलर रिफ्लेक्ट करने लगे। तो ये बहुत ही बढ़िया फिनोमिना या फिर आप बोल सकते वंडर्स होते हैं नेचर के अंदर। तो ये चीज़ मैं बहुत सालों से जानना चाहता था कि फिजिकल एक्चुअली उसमें अंदर क्या हो रहा है, उसके शरीर के अंदर कुछ ना कुछ तो फिजिकल मूवमेंट होना चाहिए तभी जाके वो कलर चेंज हो रहा है, अपने आप तो कलर चेंज होगा नहीं। स्टडी जो है वो बहुत ही बेनिफिशियल होगी हमारे आगे जाके नैनो टेक्नोलॉजी में जहाँ पे काम हो रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली कलर चेंजिंग कार्स वगैरह होती हैं जहाँ पे वो मैनुअली प्रेशर दे के क्रिस्टल्स को अलाइन कर सकते हैं या फिर नैनो क्रिस्टल्स को अलाइन करके कलर चेंज कर सकते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया, कलर ये एक पर्सपेक्टिव है, कलर उस किसी भी चीज़ का कलर जो है वो सॉलिड नहीं होता, वो देखने वाले के ऊपर होता है। तो बहुत से कलर ब्लाइंड जो लोग होते हैं उनको कुछ अलग अलग कलर्स दिखते हैं, जरूरी नहीं है कि हमें जो चीज़ ब्लू दिख रही है उन्हें भी वो ब्लू ही दिखे, और जो शेड हमें दिख रहे हैं जरूरी नहीं कि वो एक्चुअल शेड उन्हें ही दिखे। मुझे ब्लू थोड़ा डार्क दिखेगा, उन्हें ब्लू थोड़ा लाइट दिखेगा। तो एक चीज़ मेरे दिमाग में बहुत घूम रही थी, वर्ल्ड के अंदर आप कोई भी प्लांट ले लो, हर प्लांट जो है वो डिस्टिंक्ट है, अपना अलग अलग उसका शेप, साइज, फ्रूट, उसके लीव्स का साइज, शेप बिल्कुल अलग है। बट एक चीज़ पूरे वर्ल्ड के अंदर एक कॉमन है कि हर प्लांट, ऑलमोस्ट हर प्लांट, 99% प्लांट्स मैं बोलूँगा वो ग्रीन होते हैं, उनके लीव्स जो है वो ग्रीन होते हैं। ऐसा क्यों? प्लांट्स हमेशा ग्रीन ही थोड़े मिलेंगे आपको, थोड़े डार्क पर्पल ये कलर के, बट बाकी के जितने भी आप देखो वो प्लांट्स जो है वो आपको ग्रीन कलर में मिलेंगे। कि पीछे कुछ तो पर्टिकुलर रीजन होगा। प्लांट्स के ऊपर और लीव्स के ऊपर भी मैं थोड़ा स्टडी कर ही रहा हूँ, हर एक लीफ का स्ट्रक्चर अलग क्यों होता है और वो लीफ का स्ट्रक्चर ही उसके फ्रूट को कैसे डेवलप करता है, वो आगे के वीडियोस में आपको मिलता रहेगा। बट प्लांट्स ग्रीन क्यों होते हैं, इसके इसका अगर रीजन हो तो आप मुझे नीचे जरूर कमेंट में बताना, अगर नहीं होगा तो मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा एक आ, कि why every plant in the world has its colour as green, तो उसके पीछे कुछ तो रीजन होगा। गिरगिट कैसे रंग बदलता है ये आपको पता चल गया, आप जाके अपने दोस्तों के साथ फ्लॉन्ट कर सकते हो कि भाई हाँ मुझे पता है, तुझे पता है तो बता, नहीं पता है तो मेरे दोस्त farming engineer का चैनल देखिए और इस तरह के ऐसे वीडियोस आपके लिए और आते रहेंगे। तो होप आपको वीडियो पसंद आए, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, बाय बाय।
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.